आज के इस कारक्रम में मेरे साथ यहां उपस्थित महिला मोर्चा की राश्ची अध्यक्षा बहन वानती श्री निवासन जी हमारे महामंत्री और संगठन के दिश्टी से महिला मोर्चा देख रहे और राज्य सवाम में मेरे साथी रहे श्री दुश्यंद गौतम जी हमारे राश्ट्रिय महामंत्री महिला मोर्चा डिप्ति रावत जी हमारे राश्ट्रिय मीडिया और आज की मन संचालक, यहां दिल्ली में 71 राए हमारे सभी विशिष्ट महिला मोर्चा की कारकर्ट्री, अदादिकारी, विभिन जिम्मेवारियों पर काम करने वाले ऐसे हमारे सभी वरिष्ट कारकरता बहने और हमारे रिसोर्स परसंस जो इस कारकर में जुटे हैं और साथी साथ देश भर के सभी यूनिट्स जो डिजिटली हमारे साथ जुड़े हैं, विशेश करके साथ स्थान जिनके साथ अभी हमें इंटराक्शन करने का भी मौका मिला, ऐसी हमारी सभी बहने, सबसे पहले तो आप सब लोगों ने इस कारकर में अपने आपको समावेश करते हुए जोड़ा है, तो आप सब का सबसे पहले बहुत-बहुत अभी नंदन आप सब का स्वाधिर हैं, मुझे कुछ दिनों पहले वानती जी ने बताया था कि इस तरीके से हम कमल मित्र की कल्पना को लेकर के आगे बढ़ें, और इसमें हम प्रत्येक लोकसभा में 200 हमा आगे चल करके सरही को ट्रेनिंग के माध्यम से कोशिश करते हुए लगबग एक लाख कमल मित्र बनाने की हमने योजना बनाई हैं, और पंद्रह ऐसे हमारे केंद्र के कारिक्रम हैं, जिन कारिक्रमों को हम अच्छी तरीके से उसकी जानकारिया दें, और लोगों को सजग क करें, बताएं, जानकारी पहुचाएं, ताकि इसका ज्यादा से ज्यादा हमारे महिला लाब ले सकें, बहने लाब लेख सकें, इस उद्देश्य को लेकर के इन्होंने कल्पना में सामने रखी थी, मैंने उसी समय इनको कहा था कि अच्छी कल्पना है, आप इसको आगे महिला मोर्चा को बढ़ाई देता हूँ, जो इन्होंने इस काम कि दिया, आपने इस कारकरब में, रिसोर्स परसंस में, प्रोफेशनल्स को भी जोड़ा है, और नए आयाम के साथ उनको ट्रेनिंग के दृष्टी से आपको अपने में समावेश कर रही हैं, इसके लिए कांसेट के लिए बढ़ाई, उनकी टीम को बढ़ाई, महिला मोर्चा को बढ़ाई, जिन्होंने इस काम को आगे बढ़ाया, मुझे खुशी इस बात की भी हुई कि आपने इस कारकरम को रिजनल लैंग्विजिस में, रिजिस्ट्रेशन से लेकर, ट्रेनिंग का पार्ट, उसको आपने क्षेत्रिय भाषाओं में भी उसको अनवादित करके करने का प्रयास किया है, यह विशेश करके बहुत ही अच्छा आयोजन है, प्रयोजन है, जिसके कारण ज्यादा से ज्यादा लोग जुर सकेंगे, मुझे बिताया गया कि गुजराती में भी, तेलगू मे मल्यालम में भी, तमिल में भी, उडिया में भी, सभी भाषाओं में आपने इसकी ट्रांसलेशन करके इसकी ट्रेनिंग मॉड्यूल को आपने जो रूप दिया है, उसके लिए भी आपको मैं बधाई देना चाहता हूं और आपको भी बधाई देना चाहता हूं कि आपने आ एक संदेश भी आपने दिया है मैंने दो-तीन प्रश्ट में जरूर खड़े किये मैं जब वरंती जी आई तो मैंने क्योंकि वो आपको भी मैं उसके बारे में कॉशन करना चाहता हूँ वो यह है कि सबसे पहले ट्रेनिंग में ट्रेनिंग किसने ली या नहीं ली डिजिटल के फायदे भी है तो उसके ग्लिचेज भी है तो आपको उसमें अटेंडेंस की डिजिटली व्यवस्था करनी पड़ेगी और मैं चाहूंगा कि स्टेट यूनेट्स वीजन वाइज इसकी सिंता जरूर करे कि अगर ट्रेनिंग ली है तो वह ट्रेनिंग में उनकी अटेंडेंस कैसे होती है उसको भी आपको ध्यान में रखने की ज़रुत है तो ये एक विशे आपके ध्यान में लाएं चाहता है दूसरा मैंने इनसे पूछा कि एक्जामनेशन कब शुरू हुआ और एक्जामनेशन कब समाप्त हुआ उसका डूरेशन क्या था इसके बारे में आप कुछ सोचेंगी तो इनका सोचेंगी ज़रूर लेकिन उनका ये प्रमोशनल है तो इसलिए मैं इनको नोशनल हालत में मैं कहता हूँ कि आप इसको आगे बढ़ाए लेकिन आगे डिजटली इन दोनों चीजों की हमको चिंता करनी पड़ेगी ताकि हम जो training दे रहे हैं, वो एफेक्टिव ट्रेनिंग दे और उसकी efficient quitty बने, efficacy बने इसकी हमको चिंता करनी होगी मैं यह सब बात हैं इसलिए कहता हूँ कि आप महनत कर रहे हैं उस महनत में नीचे तक वह उसी तरीके से परकुलेट हो उसकी आवशक्ता होती है इसलिए quality के साथ compromise ना हो उसकी effectivity कमजोर ना हो उसकी efficacy कम ना हो उसके लिए इन बातों को ध्यान में रखने की ज़रूत होगी और अचा रहेगा ऐसा मुझे लगता है मित्रों बेनों आप लोगों के साथ मैं एक बात जरूर कहना चाहता हूं और वो यह है कि बहुत लंबे समय तक नीती निर्धारकों ने महिलाओं की बात तो कहीं लेकिन बात को जमीन पर उतारने में और लास्ट माइल डिलिवरी करने म बहुत से ग्यापस रहे हैं आज प्रधानंत्री मोदी जी के नित्रयत्वहार कुछी है कि आज सही मायने में इन नीतियों के माध्यम से इन कारिक्रमों के माध्यम से महिलाओं कास धर्ती पर सशक्ती करने हुगा है the empowerment of women at the grassroot level जिसको हम कहते हैं ground zero पर हो रहा है और इसमें हम लोगों के लिए ये एक opportunity है कि हम बढ़ चड़ करके जादा से जादा महिलाओं तक इन योजनाओं को सही रूप में पहुचा सकें ये हमारी जिन्म वाली है अब मुझे याद है मैं स्वास्त की अगर बात कहूं तो एक समय था योजनाओं तो बहुत थी लेकिन फाइदा कौन लेता था फाइदा वहां पहुचे नहीं पहता था लेकिन आज हम कह सकते हैं कि स्वास्त विभाग के कारिक्रमों में हमारी इफेक्टिविटी बहुत बढ़ी अगर हम टोटल फर्टिल्टी रेट देखें तो वह भी नीचे आ रहा है अगर हम MMR की बात करें तो वह भी सुधर रही है अगर हम IMR की बात करें तो उसमें भी बहुत सुधार हो रहा है तो ये कैसे हो रहा है ये इसलिए हो रहा है क्योंकि इन कारिक्रमों की इफेक्टिविटी को बढ़ा दिया गया है और आप लोग भी अपने कारिक्रम की इफेक्टिविटी बढ़ाएंगे मैं बार बार इसी पर जोर दे रहा हूँ तो उससे आपको जरूर फायदा मिलने वाला है दूसरी बात अब देखिए ये भी आपको चर्चा करनी चाहिए ये डीजिटली आप नहीं कर सकें क्योंगे डीजिटली तो आप प्रोग्राम के बारे में चर्चा करेंगे मैं प्रोग्राम के बारे में एक बात जरूर कह दूँ कि मैं आया सुबर तो आफिस में ये पढ़ा हुआ था तो मैंने इसको पढ़ना शुरू किया मैं आप सबसे निवेदन करूँगा कि आप सब लोग भी यह जरूर पढ़े इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा बहुत सी चीजें आपको इस्यान में आएंगी कि आपकी भी जानकारी में नहीं थी और आपकी जानकारी में नहीं थी तो आप नीचे कैसे देगी इसलिए इसको भी पढ़ना ये जो भी हमारे स्टेट्स में भी सुन रहे हैं सभी स्टेट के यूनिट से मैं निवेदन करूँगा कि इसको रीजनल भाषा में ट्रांसलेट कर दिया गया है मैंने पता किया तो इसको जादा से जादा लोग पढ़ें और पढ़ करके हम अपने कोर्सेज में जब हम चर्चा करें तो उसमें हम उसके how to enter into the program कैसे हम उसकी facility ले सकते हैं ये सब चीजों के बारे में detail बताया गया है देखिए जैसे जब मैं कारकरम की बात करता हूँ तो आप लोगों ने 15 कारकरम तो निकाले हैं मैं 15 कारकरमों के बारे में तो चर्चा नहीं करूँगा क्योंकि आप सब लोग उनको करने वाले ही हैं लेकिन मान लीजे मैं एक कारकरम उठाता हूँ जल जीवन मिशिन हर घर जल, हर घर नल अब इसमें मुझे नहीं मालूम कि आप लोगों में से कितने लोगों को गाउं में रहने का मौका मिला है लेकिन मैं गाउं से आता हूँ यह कितनी बड़ी ताकत दे रहा है प्रधान मंत्री मोदी जी का यह कारक्रम मैं कभी आपको मौका मिलेगा तो मैं वो आपको वो भी दिखाऊंगा किस तरीके से महिलाएं एक जुंड में पहाड़ों से नीचे उतर कर और एक एक घैला पानी भर कर किस तरीके से वो उपर ले जाती थी वो मैंने अपने आखों से द्रिश्य देखा है और समय कितना लगता था मालूम है दो से ढ़ाई घंटे नीचे जाना पानी भरना फिर रास्ते में रुक रुक करके पानी वापस लाना आज जब हर घर जल हर नल जल ये कारकम बनता है तो इसका सबसे बड़ा सशक्तिकरन होता है तो महिला सशक्तिकरन होता है इसको आपको समय मैं चाहूंगा कि आप सब लोग कि इसकी चर्चा करनी चाहिए तीन-तीन किलोमेटर दूर जाकर के लोग पानी भरते रहे और आज ये जल जीवन मिशन में घर-घर पे नल को बढ़ाने के और इसकी संक्या कितनी है नौ करोड टैप कनेक्शन देने का योजन को हम पुरा कर रहे है नाइन करोड अब आप नौ करोड अब जब घर बोलते हैं तो आप समझे कि भारत कहां खाड़ा था जब मैं इस सारी चर्चा करता हूं तो हमारे कॉंग्रसी भाई बहुत उनको बड़ी दिक्कत होती है 2014 के पहले भारत कैसा खड़ा था इस तरीके का भारत खड़ा था और आप मैंनावर्स जोड लीजे अगर धाई घंटे दो घंटे एक बहन को प्रती दिन पानी लाने जाना पड़ता हो तो कितने घंटे होते हो गर कितना समय उनका जाता होगा और कितने नुक्सान होता होग मैं ऐसे ही जब मैं पहली वार MLB आपको सुनाता हूँ तो मैं गर्मी में निकल गया एक पहाड पर गया जो मेरी कंस्वेंसी थी तो वे एक बुरी महला मिली मैं नेका नवस्तेज़ में मैं नेका हाँ हो गए तुम्हारे दर्शन मैं नेका जी आ गया मैं मैं नेका क्या कोई तकलीफ है तकलीफ पूछ रहे हो ये देखो मेरे सर के बाल चले गए घैला उठा उठा करके ये मेरे साथ आप मेरे साथ बीतिवी घटना आपसे मैं शेयर कर रहा है पानी के लिए हमको वहाँ जाना पड़ता है खेर मैं मिल ले था बाद में मंत्री बना मैंने उनकी योजन करके पानी पहुचाया बहुत खुशी हूँ उनलों को लेकिन ऐसा भी भारत हमने देखा है और यहां महत्व कांक्शी योजना प्रधान मंत्री मोदी जी लेकर के आए है कि कोई घर बिना नल के न रहे और नल बगएर पानी के न रहे जल के न रहे इसको जोजन के समय उजोला योजना की बात है यह भी मैं गाव से आता हूँ इसलिए आप से मैं शेयर करना चाहता हूँ लगता दोबड़ा आसान है हमारे जैसे लोग पढ़ेलिखे इंटिलेक्ट्टिल्टल्ज जो थे हैं यहां पर आओकड़े गिना देते हैं कि रहे जैकलते साड़े 9 क्रोड हमने गयास का अकलिक्शन दिया और गयास का क्निक्शन पहुंचा है लेकिन ये ये गैस का कनेक्शन ही सिर्फ नहीं है गाउं में उज्वला योजना से पहले बहने सुवेरे पांच बजे उठकर अपने दैनिक नित्य क्रम से फ्री होकर जंगलों में जाती थी जंगल से लकड़ी काट के लाती थी लकड़ी काट करके चूला जलाती थी और आपको पता नहीं मालूम है कि नहीं है एक उसको हम लोग फूक नहीं बोलते थी है न उससे फूक फूक करके फूक फूक करके और उसको फूकने के बाद जो धूआ उड़ता था वो सारा धुआ अपने चाती पर यानि अपने लंग्स में लेना और एक दिन में कम से कम दो सो सिग्रेट के बराबर का धुआ वो इन्हेल कर लेती थी पल्मिनरी डिजीज, लंग की डिजीज उनको होती थी और आखें अलग से मतलब रसोई से बाहर निकले, तो पहले तो पानी डाले और बिलकुल पानी पानी हो रहे होते थी ये दिन हमने देखे हैं, इस तरीके की सिधियां हमने देखी हैं और अच्छा लकडी अलग कटती थी, जंगल अलग कटते थी अच्छा, और भी उसमें क्या होता था, वो सुवेरे पान्च बजे जब वो काटती थी तो पडोसी उड़ जाता था कि ये मेरा पेड़ कट रहा है या तेरा पेड़ कट रहा है जगड़ा उस पर भी हो जाता था यानि वहां से लेकर के आज, नंबर कितना है उजवला योजणा में, साड़े नौ करोड़ लोगों को ग्यास का कनेक्शन दिया गया है और ये ऐसे ही नहीं माटा गया है, इसमें आप पढ़ लिजेगा जो लोगों को जरुआत मन्न लोगों तक पहुँचाया गया है और जोरुत मन्द लोग अगर सारे 9 करोड थे तो 2014 से पहले भारत की क्या स्थिती थी इसका हमको अंदाजा लगामा चाहिए अगर मैं बात करूँ स्वच्टा अभियान की मैं बार बार लोगों को कहता हूँ और मैं चाहूँगा कि आप लोग भी इन सब बातों को कीजिए क्योंकि महिला से शक्ति करूँ और इसका डारेक्ट बेनिफिट महिलाओं को ही मिला है जब स्वच्टा अभियान की चर्चा प्रधान मंत्री मोदीजी ने लाल किले के प्राचीर से की तो कॉंग्रेस के लोगों ने मजाक उड़ाया ये कहा कि भारत का प्रधान मंत्री स्वच्टा की बात लाल किले के प्राचीर से कर रहा है क्यों क्योंकि वो इतने कटे हुए थे धर्ती की समस्याओं से कि उनको इसके बारे में जानकारी नहीं थी आज आपको जान करके आश्यरे भी होगा कि इस 11.5 करोन इज़त घर टॉयलेट्स बनाए नजर हर खबर पर